नमस्कार, Bharat Express UP देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा त्रिपाठी। लोकसभा चुनाव 2024 से कुछ महीने पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकते हैं और सूत्रों के मुताबिक सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar को कैबिनेट में शामिल किया जा सकता है। बीजेपी नेता दारा सिंह चौहान को भी मंत्री बनाया जा सकता है और कौन-कौन नेता हैं जो मंत्री बनाए जा सकते हैं हम आपको बताते हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार कैबिनेट में जल्द ही विस्तार कर सकती है और कैबिनेट के विस्तार की चर्चाओं के बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शुक्रवार को राजभवन पहुंचे और इस दौरान उन्होंने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात की, जिसके बाद अटकलें और तेज हो गई हैं। बताया जा रहा है कि योगी मंत्रिमंडल का विस्तार 10 मार्च तक संभव है। इसमें पांच विधायकों की जगह मिल सकती है और इसके साथ ही सूत्रों के मुताबिक राष्ट्रीय लोकदल और सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के विधायकों के मंत्री बनने की भी संभावना जताई जा रही है। सुबसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar को मंत्री पद दिए जाने की बात कही जा रही है और पिछले कुछ महीनों से इसकी उम्मीद जताई जा रही थी कि राजभर को कैबिनेट में एंट्री मिल सकती है। सूत्रों के मुताबिक बीजेपी दारा सिंह चौहान को मंत्रिमंडल में शामिल कर सकती है और पार्टी के एक और एमएलए को भी मंत्री बनाया जा सकता है। कुल मिलाकर दो कैबिनेट और तीन राज्य मंत्री बनाए जा सकते हैं। कुछ महीने पहले ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की थी और इस दौरान इस मुलाकात को शिष्टाचार भेंट बताया गया था। इसके बाद सीएम योगी आदित्यनाथ ने बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की। इन दिनों मुलाकात के बाद लगातार ये कयास लगाए जा रहे हैं कि लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले यूपी में कैबिनेट विस्तार किया जा सकता है। वहीं OP Rajbhar का कहना है कि अभी ऐसी कोई चर्चा नहीं हुई है। पिछली बार आचार संहिता लगने से पहले दिल्ली और उत्तर प्रदेश दोनों जगह कैबिनेट का विस्तार किया गया था। उस आधार पर हम कहते हैं कि इस बार भी आचार संहिता लगने से पहले विस्तार हो सकता है। इधर बीजेपी लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है और बीते दिन बीजेपी के केंद्रीय चुनाव समिति यानी कि सीईसी की बैठक हुई थी और ये बैठक साढ़े चार घंटे तक चली है और रात तीन बजकर बीस मिनट पर खत्म हुई है। इस बैठक में पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा के अलावा प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह सहित कई राज्य के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री भी शामिल हुए। बैठक में सीएम योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी में सबसे पहले यूपी से बीजेपी के लोकसभा उम्मीदवारों की चर्चा की गई, क्योंकि देश भर में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में ही हैं। पार्टी के किन नेताओं को टिकट दिया जाए और किसका टिकट काटा जाए, इसको लेकर मंथन हुआ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Bharat Express UP. नमस्कार।